एक वक्त BCCI की बात मारने वाला अब ICC पूरी तरह से उल्टी दिशा में चल पड़ा है। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ नीव गोस्वामी और आप देख रहे हैं मुझे India News Sports के यूट्यूब चैनल पर। कल BCCI की ICC के साथ मीटिंग हुई। उस मीटिंग में Australia के Australia cricket बोर्ड के चेयरमैन यानी कि अर्ल अर्ल एडिंग्स मौजूद थे, वहीं पाकिस्तान cricket बोर्ड के चेयरमैन एहसान मनी मौजूद थे और सभी के बीच में ICC T20 World Cup को लेकर चर्चा हुई। वहीं पर BCCI, वहीं पर ICC ने कल क्या किया है, ICC ने बोला है कि अभी हम इस पर चर्चा करने के मूड में नहीं है और हम इस बात की चर्चा अगले महीने यानी कि जुलाई में करेंगे कि ICC T20 World Cup होगा या नहीं। इसी पर BCCI के सोर्सेज ने बताया है कि BCCI ने इसकी कड़ी निंदा की है। BCCI ने ये कहा है कि ICC लगातार ये चालें चल रहा है, ICC लगातार ICC T20 World Cup के लिए डिले कर रहा है क्योंकि ICC नहीं चाहता कि IPL हो। बहुत सीधी साफ सीधी बात आपको समझनी चाहिए यहाँ पर कि ICC अगर देरी करेगा ICC T20 World Cup के आयोजन के लिए, उसकी डिले डेट के लिए या फिर उसको पूरी तरह से ख़त्म करने के लिए, उसमें अगर वो अनाउंसमेंट करने में देरी करेगा तो IPL के लिए दिक्कतें बढ़ जाएंगी और जो IPL पहले से ही संकट के बादलों में घिरा हुआ है उसका कहीं ना कहीं ना होना पूरी तरह से तय हो जाएगा। वो इसलिए क्योंकि पहले ही कोरोना वायरस से पूरा देश इस वक्त जूझ रहा है और वहीं पर कोरोना वायरस के इस दौर में चलते हुए IPL के लिए IPL के लिए तमाम वो स्टेडियम्स का जो तमाम वो स्टेडियम्स को जो चुनना है वो सबसे बड़ा यहाँ पे एक टास्क है। साथ ही साथ प्लेयर्स की जो प्रोटेक्शन है वो सबसे बड़ा यहाँ पे BCCI के लिए टास्क है और IPL गवर्निंग काउंसिल के लिए टास्क है। स्केड्यूल फिक्सचर को तय करना वो सबसे बड़ा टास्क है। तो ये तमाम जो चुनौतियां हैं ये BCCI के सामने पहले से है और अब उसमें ICC भी अपनी टांग अड़ाता नजर आ रहा है। तो वहीं पर शशांक मनोहर जो ICC के चेयरमैन हैं, उन्होंने इस मीटिंग में कहा कि हमारा कोई प्लान नहीं था कि हम किसी भी तरह से इस बात को डिस्कस करें या हम किसी भी तरह से आज ही बता दें कि ICC T20 World Cup होगा या नहीं। हम चाहते हैं कि आगे की स्थिति को देखकर ICC T20 World Cup को हम आयोजित करें या फिर उसके ऊपर हम निर्णय लें, तो अभी जल्दबाजी में हम कोई निर्णय नहीं लेंगे। तो ये थी इस पूरी खबर से जुड़ी हुई जानकारी और इसी से खबर से जुड़ी जानकारी हम आगे लगातार आपको अपने इस चैनल पर बताते रहेंगे। तो आप क्या समझते हैं कि IPL होगा या नहीं होगा या ICC T20 World Cup को प्रायोरिटी मिलनी चाहिए, ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और साथ ही साथ हमारे इस India News Sports के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।